आज हमने एक नए से डिज़ाइन में scarf बनाया है। किस तरीके से बनाया है इसकी वीडियो शुरू करेंगे। सात फंदे हमने सिंपल से डाल लिए हैं। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लेंगे, धागा आगे करेंगे, बाकी छः फंदे उल्टे उल्टे बिन लेंगे। फिर दूसरी लाइन में पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लिया, बाकी फंदे इसी तरीके से उल्टे उल्टे बिन लेंगे, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिनेंगे। ये तीसरी सिलाई है, एक सिलाई इसी तरीके से और बिन लेंगे। चार सिलाई हमने ये बिन लिया है। फिर यहाँ से पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लिया, दो फंदे हम दो फंदे हमने उल्टे उल्टे बिन लिए। अब यहाँ से इस तरीके से ये फंदे को सीधा लेंगे, इसके साथ एक जाली ले लेंगे। एक फंदा यहाँ पे बढ़ गया, एक जाली आ गई। अब यहीं से ये फंदे को लेंगे, इसके साथ एक जाली ले लेंगे इस तरीके से। दो जाली आ गई यहाँ पे, यानी कि दो फंदे हमारे बढ़ गए। पहला फंदा ही निकाल लिया। अब ये जाली के फंदों को भी उल्टा हम बिन लेंगे इस तरीके से। ये जा दूसरी जाली है, पहला फंदा ये निकाल लिया। अभी हमने यहाँ पे दो फंदे बिने थे, अब एक जाली का फंदा बढ़ गया, तीन बिन लिए। फिर यहाँ पर उसी तरीके से जाली निकालेंगे, जाली जाली के ऊपर ही निकालेंगे। ये सीधा बिन लिया, इसके साथ एक जाली, फिर एक जाली, इसको उल्टा बिन रहे हैं, इसके साथ एक जाली आ गई, दो जाली आ गई यहाँ पे। उल्टी लाइन में पूरे फंदे उल्टे बिनेंगे, जाली के फंदे भी उल्टे बिन लेंगे। पहला फंदा ये निकाल लिया। अभी तीन फंदे थे यहाँ पे, अब हमारे चार हो जाएंगे, क्योंकि चार फंदे ये जाली से एक एक फंदे बढ़ रहे हैं। ये जाली का फंदा ये बीन लिया, फिर यहाँ पे जाली आएगी, सीधा फ-, बीन रही हूँ, इसके साथ एक जाली ले ली, फिर ये उल्टा एक जाली, इस तरीके से। अब यहाँ से हम इसमें क्रीम कलर का ऊन लगाएंगे, ऊन को उल्टी साइड लगाएंगे। पहला फंदा निकाल लिया, यहाँ पर से ऊन को जोड़ेंगे। इस तरीके से। अब ये उल्टी लाइन क्रीम कलर से बीन लेंगे। अब सीधी लाइन में फिर उसी तरीके से करेंगे। फंदे हमारे ये बढ़ते जा रहे हैं, जाली के ऊपर जाली आ जाएगी, फिर यहाँ पे फिर जाली।
चार सिलाई हमने क्रीम से बिन लिया है। अब चार सिलाई इस ऊन से बिन लेंगे, फिर चार सिलाई क्रीम कलर से बिन लेंगे। इसी तरीके से ऊपर को इसे बिनते हुए जाएंगे, फंदे बढ़ते हुए जाएंगे। चार लाइन हमने क्रीम कलर से बिना, चार दूसरे से। अब यहाँ पर हमारे सीधे फंदे से इधर को दस फंदे हो गए हैं, दस इधर को। पहला फंदा ही निकाल लिया। अब ये पांच फंदों को हम सीधा सीधा बिनेंगे। तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे सीधे, धागा आगे करेंगे, पांच उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर जाली, जाली और एक सीधा, फिर जाली। अब ये पांच फंदे इधर सीधे बिनने हैं, तो हम जाली को भी इस तरीके से लेंगे। जाली ले ली, सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे, धागा आगे, पांच उल्टे, दो, तीन, चार, पाँच। उल्टी लाइन पूरी उल्टी उल्टी बिन लेंगे। अब सीधी लाइन में हम फिर इसी तरीके से करेंगे, पांच फंदे सीधे बिनने, पाँच, फिर पांच उल्टे। अब एक हमारे पास जाली का फंदा बढ़ गया है, तो इसको सीधा बिन लेंगे। अब पांच फंदे तक जो ये जाली से बढ़ते रहेंगे उनको हम सीधा बिनते रहेंगे। फिर जब पांच फंदे पूरे हो जाएंगे फिर इसी तरीके से फिर उल्टे बिन लेंगे। जाली अपनी जगह पे आई, यहाँ पे जाली निकालनी है, फिर धागा आगे करेंगे, फिर जाली, फिर ये पांच फंदे सीधे, फिर पांच उल्टे। उल्टी लाइन में पूरी उल्टी उल्टी बिन लेंगे।
फिर पांच उल्टे बिनने हैं। अब उल्टी लाइन उल्टी उल्टी बिन लेंगे। नीचे हमने चार लाइन क्रीम से बिनी थी, चार लाइन इस कलर से। अब यहाँ से हम छः छः लाइन बिनेंगे, छः लाइन क्रीम से और छः लाइन दूसरे कलर से। पांच लाइन हमने बिन ली है, एक लाइन हम और बिनेंगे। बिनेंगे इसी तरीके से पांच फंदे सीधे, पांच उल्टे। अब दो फंदे हमारे यहाँ पे सीधे हो जाएंगे क्योंकि ये दो फंदे जाली से बढ़ गए। अगली लाइन में तीन फंदे हो जाएंगे। पांच फंदे होने तक इनको सीधा बिन लेंगे। इसके बाद पांच फंदे यहाँ पर हो जाएंगे तो फिर उल्टा बिनना शुरू करेंगे। पांच फंदे फिर उल्टा बिन लेंगे। अब हमने छः लाइन क्रीम से बिन ली है। अब छः सिलाई इस ऊन से बिनेंगे और ये डिज़ाइन को भी अब हम चेंज करेंगे। जो हमने पांच फंदे उल्टे इधर बिने थे उन पांच फंदों को उल्टे इधर बिन लेंगे और जो यहाँ पांच फंदे हमने उल्टे बिने थे इधर सीधे बिनेंगे। पहला फंदा निकाल लिया, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे हमने उल्टे बिन लिए। नीचे हमने पांच फंदे सीधे बिने थे, ऊपर उल्टे बिन लिए। और ये पांच फंदे हमने उल्टे बिने थे, इनको पांच फंदों को सीधे बिन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब ये फंदों को उल्टा बिनेंगे। एक, दो, तीन। इस लाइन में तीन हुए हैं, अगली में चार हो जाएंगे क्योंकि एक फंदा हमारा जाली से बढ़ जाएगा। जाली अपनी जगह पे। इस तरीके से हमने ये बीन लिया है फंदे बढ़ाते हुए। अब हम इसको नाप के दिखाएंगे।
साढ़े सोलह इंच, साढ़े सोलह इंच हमने ये बिन लिया है। पैंसठ फंदे एक सिलाई में हैं, पैंसठ फंदे दूसरी सिलाई में, यानी कि पूरे हमारे एक सौ तीस फंदे हैं, वन हंड्रेड थर्टी फंदे। अब ये सिलाई को हम पूरी बीन लेंगे, इसके बाद बताएंगे कि हमें आगे क्या करना है। पूरे हमने फंदे एक सिलाई में बिन लिए हैं। अब यहाँ से हम क्रीम कलर के धागे को कट कर लेंगे। अब यहाँ से हम सिर्फ एक ऊन से बिनेंगे और दोनों साइड से उल्टा उल्टा पूरी सिलाई। जिस तरीके से यहाँ से उल्टा उल्टा बिन रहे हैं, इसी तरीके से इधर से भी दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिन लेंगे। पांच रो उल्टी उल्टी हमने बिन ली है, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि दस सिलाई, पांच इधर से उल्टी उल्टी और पांच इधर से उल्टी उल्टी। अब ये फंदों को हम बंद कर लेंगे। दो फंदे हैं, पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ले लेंगे, फिर एक फंदा बिनेंगे, फिर पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ले लेंगे।
पूरे फंदे हमने बंद कर लिए। लास्ट का एक फंदा हमारा ये बचा हुआ है। अब इसी ऊन से हम यहाँ से फंदे उठा लेंगे। ऊपर की साइड पूरे फंदे बंद हो गए। दो, एक पहले से था, एक हमने फंदा उठा लिया है। तीन, चार, पाँच, छः, दस फंदे हमने ये उठा लिए हैं। आगे के फंदे पूरे बंद कर लिए हैं, साइड को फंदे उठाए। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल देंगे, धागा आगे करेंगे। अब ये फंदों को उल्टा उल्टा बिन लेंगे, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिनेंगे। पहला फंदा बिना बिने हुए निकालेंगे दोनों साइड से, धागा आगे करेंगे, उल्टा उल्टा बिनेंगे। इसी तरीके से ऊपर को एक लंबी पट्टी हम बना लेंगे। फिर ये पूरा होने के बाद जिस तरीके से हमने ये साइड के फंदे उठाए हैं, सेम उसी तरीके से यहाँ से दस फंदे उठा लेंगे, फिर एक लंबी पट्टी यहाँ से बिनेंगे। लंबी पट्टी हमने बना ली, दस इंच लंबी हमने ये बनाई है। अब ये फंदों को हम बंद कर देंगे। दो फंदे बिन लिए, पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ले लेंगे। अब इसे हम कट कर देंगे। इसको क्रूसिया से हम इस तरीके से इसके अंदर दबा देंगे। दोनों साइड से हमने ये बना लिए हैं, एक इस साइड से बनाया है, दूसरे के इस साइड से फंदे उठाए।
अगर आप लोग इसकी चौड़ाई कम बनाना चाहते हैं तो हमने जो ये जालियाँ बनाई हैं, आप एक एक लाइन छोड़ के, यानी कि एक सिलाई सीधे सीधे बिन के दूसरी सिलाई में जाली निकाल सकते हैं। अगर आप लोग चौड़ा कम बनाना चाहते हैं। अब क्रीम कलर का ऊन ले लेंगे, इसको इस तरीके से चार फोल्ड हमने ये कर लिया है, ढाई इंच। अब इसे scarf के पिछले साइड लगाएंगे। इस तरीके से। सात फंदों पे सात झालर हमने लगा लिए हैं। अब इनको इस तरीके से काट लेंगे। Machli cut scarf हमने पूरा बना लिया है। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को subscribe करें।